आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि कैसे आपने Automatic Water Dispenser बनाना है। तो Circuit मैंने बना लिया और आपको बताता चलूँ कि इसमें क्या क्या मैंने ऐड किया। इसमें सबसे पहले यहाँ पर एक IR sensor है, इंफ्रारेड सेंसर है, और ये जो है ना ये गिलास डिटेक्शन पर्पज़ के लिए यूज़ होगा। यानी इसके सामने जब भी गिलास आएगा तो ये हमें बताएगा कि गिलास अब अवेलेबल है या नहीं, अवेलेबल नहीं है। उसके बाद यहाँ पर एक Ultrasonic Sensor है और ये Ultrasonic Sensor जो है वो वाटर लेवल गिलास में चेक करेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक रिले लगा हुआ है और यहाँ पर एक मोटर लगी हुई है, पंप लगा हुआ है, वाटर पंप, और यहाँ पर 12 वोल्ट सप्लाई के साथ कनेक्ट है। तो जब भी ये यानी कि ज़रूरत पड़ेगी तो ये 12 वोल्ट जो मोटर है या पंप है वो ऑन होगा और जब भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो ये ऑफ होगा। ये जो है वर्चुअल टर्मिनल है और ये हम डिस्प्ले पर्पस के लिए यूज़ करें डेमो, बेटर डेमोनस्ट्रेशन के लिए, ठीक है। ये वर्चुअल टर्मिनल आपको यहाँ से मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर वर्चुअल टर्मिनल है। और बाकी जो कंपोनेंट है IR sensor है, ये एक्सटर्नल लाइब्रेरी आपको ऐड करनी पड़ेगी, Ultrasonic Sensor भी आपको एक्सटर्नल लाइब्रेरी ऐड करनी पड़ेगी। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया, वहाँ से जाके आप ये दो लाइब्रेरीज जो हैं ये डाउनलोड कर सकते हैं, IR sensor की और Ultrasonic Sensor की। इसके साथ इसका कोड और Circuit भी मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आपको नहीं पता कि IR sensor या Ultrasonic Sensor कैसे ऐड की जाती है Proteus में, तो लिंक में मैंने वीडियो लिंक दिए हैं। एक में आपको सीखेंगे कि आप कैसे IR sensor ऐड करेंगे, दूसरे में आप ये सीखेंगे कैसे आपने Ultrasonic Sensor ऐड करना है। तो अगर आपको नहीं पता तो वहाँ से देख लें और उसके बाद यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसके लिए कोड लिखा है, तो आप कोड देख लें, मैंने लिख लिया कोड। तो कोड आप मैंने तकरीबन कमेंट्स लिखे हैं हर एक के साथ, तो मैं इसको रन कर देता हूँ और जैसे ही कंप्लीट होता है मैं इसका हेक्स फाइल जो है वो एड्रेस कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पर जिसके साथ डॉट हेक्स लिखा है तो ये हेक्स फाइल है। कंट्रोल सी प्रेस कर दें, उसके बाद यहाँ पर आकर Arduino में इसको पेस्ट कर दें। यहाँ पर अगर कोई ओल्ड वैल्यूज़ है रिमूव करें इनको और उसके बाद ओके कर दें, प्ले पेस्ट कर दें, उसके बाद ओके कर दें। और इसमें भी हेक्स फाइल आपको ऐड करना होगा, इसको भी हेक्स फाइल ऐड करना होगा। इसका हेक्स फाइल आपको जो लाइब्रेरी मैंने दी है वहाँ से आपको मिलेगा। इसके अंदर आप जाएंगे तो यहाँ पर हेक्स फाइल है। और उसके बाद जो Ultrasonic Sensor है उसका हेक्स फाइल भी आपको जो Ultrasonic Sensor की लाइब्रेरी है इस फोल्डर में अवेलेबल है, आप यहाँ से देख सकते हैं। तो इसको आपने और इसमें मैं ऐड कर देता हूँ ultrasonic sensor, sorry IR sensor में इसका हेक्स फाइल। तो यहाँ पर आप सर्च करेंगे और वहाँ पर जाएंगे जहाँ पर आपके पास IR sensor की जो लाइब्रेरी है वो पड़ी है। इसको ओपन करें, हेक्स फाइल को सेलेक्ट करें और ओपन कर दें। उसके बाद ओके क्लिक कर दें। उसके बाद इसके ऊपर राइट क्लिक करें, एडिट प्रॉपर्टीज़ में जाएं, यहाँ से सर्च करें और वहाँ पर जाएं जहाँ पर आपके पास Ultrasonic Sensor की लाइब्रेरी है, ओपन कर दें, हेक्स फाइल को सेलेक्ट करें, ओपन कर दें, ओके कर दें। उसके बाद अब इसको रन कर दें। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं ये कह रहा है कि नो ग्लास, ये ग्लास डिटेक्शन के लिए, ये ग्लास लेवल चेक करने के लिए। और यहाँ पर अब मैंने एक लॉजिक स्टेट दिया है, इसका मतलब है कि ज़ीरो मीन्स नो ग्लास, कोई भी ग्लास नहीं है, और वन मीन्स ग्लास अवेलेबल है, ठीक है। तो यानी उसने कोई ऑब्जेक्ट डिटेक्ट कर लिया। तो इसको अगर फ़िलहाल ज़ीरो आप देख सकते हैं नो ग्लास, जैसे इसको मैं वन करता हूँ आप देख सकते हैं कि ये क्या कह रहा है कि ग्लास अवेलेबल है और पंप स्टार्ट, लेकिन पंप यहाँ पर स्टार्ट नहीं हो रहा। तो इसका एक सेकंड मैं चेक करता हूँ कोडिंग में, एक नज़र इसको देख लेते हैं। इसका कोड पिन नंबर इलेवन है, तो यहाँ पर आपने आना है और देखना है कि eleven number as a output use हो रहा है। और उसके बाद यहाँ पर भी देखें, यहाँ पर यहाँ पर इसको इलेवन नंबर कर देता हूँ। इसके बाद रन करें, इसको मैं दोबारा बंद कर दूँ, इसको रन करें और अब देख सकते हैं आप कि जैसे इसको मैं गिलास रखता हूँ इसके सामने, आप देख सकते हैं ये पंप स्टार्ट हो गया और यहाँ पर भी आपके शो हो रहा है गिलास अवेलेबल पंप स्टार्ट। अब इसका लेवल जो है मैं यानी कि अगर यहाँ पर मैंने 50 रेंज दिया, अगर 50 से अबव हो तो it means कि गिलास जो है वो फुल है, तो इसके बाद ये बंद होना चाहिए। तो इसको मैं इंक्रीज़ करता जाऊँ आराम आराम से, और जो ही इंक्रीज़ हो जाए देख सकते हैं आप बंद हो गया, ऑफ हो गया, ग्लास फुल का ऑप्शन दे रहा है, ठीक है। ग्लास अभी अवेलेबल है, तो इसको ग्लास यानी मैं रिमूव कर दूँ और एक आध सेकंड में बाद आपको कह देगा कि ग्लास नो ग्लास, ठीक है। अब लेट सपोज कि ग्लास किसी ने रख दिया और वो फुल है, यानी ये it this means कि ग्लास फुल है, और उसके बाद मैं रख देता हूँ तो आपको यहाँ पर क्या ग्लास अवेलेबल, लेकिन ग्लास फुल है और मोटर स्टार्ट नहीं होगी, वो ऑफ होगी। लेकिन अगर गिलास खाली होगी, मीन्स कि अगर खाली गिलास आएगी तब जाके स्टार्ट होगी, देख सकते हैं आप।
ये आप देख सकते हैं स्टार्ट हो गया। जैसे गिलास फुल होगा तो ये बंद हो जाएगा। तो इसी तरह आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, वहाँ से जाके आप लाइब्रेरी, सर्किट और कोड डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो चैनल को जाके सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल विज़िट करें। आपको बहुत सारे Arduino रिलेटेड प्रोजेक्ट्स मिलेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।